बिफोर स्टार्टिंग दे वीडियो प्लीज जोंट फॉर्गेट तो सब्सक्राइब माय चैनल बात जी हम करेंगे आज मुहमद बिन सल्मान की जिनको MBS भी कहा जाता है और ये साथी अरब के क्राउन प्रिंस हैं ये सब तो आप लोग जानता हैं ये सारी बात तो कुछ दिन पहले उन्होंने एक अपना एक इंटर्वियू दिया एक स्टेट्मेंट दिया जिसमें उन्होंने कहा कि इसलाम को रिफॉर्म करने की जरूरत है उसमें कुछ हदीसें ऐसी हैं यानि जो प्रॉफिट की सेंग्स बताई जाती हैं उसके उपर वो बहुत जादा कान्फिडेंट नहीं हैं और उनको ऐसा लगता है कि उन हदीसों को हटा देना चाहिए बिलकुल मैं उनकी बात से बिलकुल एगरी करती हूँ कि इसलाम में इसलाम एज रिलिजन उसमें बहुत सारी बाते ऐसी हैं जिनको के हमें दुबारा से देखने की जरूरत है जिनको हमें रिफॉर्म करने की जरूरत है और जिनके उपर हमें सोचना चाहिए और उन में से बहुत सी चीज़े ऐसी जैसे कि हन्हों ने कहा कि अधिसे ऐसी हैं जो हदिसे के बात हती है कि प्रॉफिट ने यह कहा merchant ने वह चाह। वो अपनी तरफ से गड़ी वी बाते अपनी तरफ से बनाई हुई बाते हैं और मुझे निहीं क्याल कि वो सारी चीजें जो बताई जाती हैं प्रॉफिट ने कहीं है इसलिए कि आज के जमाने के साथ वो बातें मैच नहीं करती वो जैसा कि MBS ने कहा कि वो बातें, उन्नों ने भी कहा कि वो बातें उस जमाने की थी, उस ताइम के साथ थी, जब ये कही गई थी, वक्त के साथ बाते चेंज हो जाती है और हमारा जो कुछ भी एक्शन होता है और जो कुछ स्टेडीज होती है उसकी वज़ा से हमें वक्त के साथ साथ अपने आपको बदलना होता है तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो उस टाइम पर थी और इस वक्त वो चीज़ें हम नहीं समझते के अभी भी उनी चीज़ों के ओपर चलना चाहिए तो बिल्कुल इसलाम में यह जो बाते करते हैं यह जिहाद की और जी इसको उड़ा दो और उदर जाके फट जाओ और उद्शक का जो एक और हमें कहानी सुनाई जाती है उसको मैं कहानी ही कहूंगी वो उसको लेकर जो आगे चलते हैं और पर तरह तरह पर inherit के सिलाम ने यह कहा है कि इसलाम ने वो कहा है प्रॉफिट में यह बताया प्रॉफिट ने वो बताया उस चीज़ का ना तो इनके प हो सकती हैं मगर पाकिस्तान में बहुत जादा जहालत है पाकिस्तान में बहुत जादा मुला माफिया है जो हर वक्त इसी तरह की बाते करते रहते हैं और इसी तरह की चीजें जो है वो बताते रहते हैं मैं एक बात और आपको बताती चुनूं भारत का हो सकते हैं कुछ फिगर्स आगे पीछे कुछ गलत भी हो गये हो तो आप लोग करेक्शन कर सकते हैं लेकिन मेरे पास जो मुझे इंटरनेट से यानि जो डेटेल्स मिली वो मैं बता रही हूं कि भारत का जो एजूकेशन का बजट है वो 94,800 करोर है हो सकता है जादा हो सकता है कम हो ठीक है तो आप लोग एक दम से एमोशनल होगे ना नीचे मैसेजिस करना ना शुरू कर दियेगा मैं यह बता रही हूं कि आस पास ही होगा इसके ठीक है ना और पाकिस्तान का जो है वो बजट जो है वो सरफ 30 बिलियन 30 बिलि करोर है अब इसी लिए भारत में जो है जहां से भारत से जो लोग पढ़ लेकर निकलते हैं वो गूगल के और डिफरेंट बड़ी-बड़ी मल्टिनाशनल कंपनीज के सियो बन जाते हैं और पाकिस्तान से जो लोग निकलते हैं वो भला क्या बनते हैं मैं आपको बताते ये जैद हामिज साब ने अपनी एक पिक्चर लगाई है और इसमें वो मुझे एक जहनी मरीज से जादा कुछ नहीं लग रहे हैं इसा लग रहा है इनका दिमाग खराब है और ये कम्प्लिटली पागल हो चुके हैं और इनको पर मेरे खियाले कोई ट्रीटमेंट भी असर नहीं करेगा इनके दिमाग पर इन्हों ने अपनी ये पिक्चर सोचल मीडिया पर रिसेनली शेयर की है और इन्हों ने ये बताने की कोशिश की है कि जी ये वो घजवाए हिंद और वो इस तरह की कोई हरकत करने के लिए बिलकुल तैयार है मेरा तो ख्यालें को कहीं कोने म जा के ना जहां कोई ना फट जाना चाहिए एक बार अधर शरकावस जी जो सीनियर जर्रेश कावस जी हुआ कराची के पार्सी कम्यूनिटी से उनका तालिक ता बहुत जबर्दस जर्रेश्ट है में उनकी बहुत बड़ी फैन हूं और ये बड़ा मुझे प्रिविलेज र चाहें और दूरइब तक कोई न हो कोई न हऊ जाकर लेकिन दूसरों को साथ लेकर फटने का जो तरीका है वह बहुत गलत है तो बिल्कtor गैस पिक्टर भी आपको एक जनूनी और पागल इनसान की पिक्टर आपको लगते होगी है इस तरह के जनूनी और पागल जो हैं वो पाकिस्तान में भरे पड़े हैं मतलब आप एक ढूंडे आपको हजार मिलेंगे तो इसी तरह के तरह के आप जलसे जलूस और जो रैलीज आप देखते हैं उसमें भी निकलते रहते हैं कभी खत्वे नबुत के नाम पर कभी कुछ औ करके हर वक्त पाकिस्तान को चाहिए कि पाकिस्तान वही करें जो साओधी अरब और उसके साथ यूए ए करते हैं यानि यूए इमेज आपने देखा ही होगा यूनाटेट अरफ एमरेट्स में कि वहां पर और साओधी अरब में भी यह है काइदा है कि तो दोस्तों यह हो गए तो इससे इसलामी दुनिया बेसिकली इसलामी दुनिया में जो इसलाम की आधी आबादी है लगभग 90 करोर की वह इंडिन सब कॉंटिनेंट में रहती है आपको यह अच्छे से पता होगा तो यहां पर क्या रियक्शन आएगा वो देखना बनता है क्योंकि आपको पता है दोस्तों पाकिस्तान भारत और बंगलादेश के मुसल्मान दुनिया के दूसरे देशों के मुसल्मान से कई गुना जादा बेबकूफ और कट्टर है यहां पर इस तरीके की हरकत हो जाती है अगर मतलब वो सर तन से जुदा और वो जवाने भर के जो डायलोग है व तो यहीं के सारे तो मंगलादेश में भी यह चीज़े होती हैं सारे लोग एकी तरह का वो सिस्टम फालो करते हैं और यह लोग मतलब जब साओधी रेविया जैसे यह डिसीजन लेता है कि जो कुरान या हदीस में जो भी चीज़ लिखी है इस पिसली जो काफिरों के खिला कि यह हर चीज़ पर इनका कुछ अलगी सिस्टम चलता है हर चीज़ को लेकर इनका कुछ अलगी नजरिया रहता है साओधी रेविया के लोग अगर ऐसा सोच सकते हैं तो यह पाकिसान भारत बागलादेश के लोग ऐसा नहीं सोच सकते हैं यह मैं आपको क्लियर बता देता हूँ तो दोस्तों अब देखते आने वाले समय में सिच्विशन बनती क्या है अभी तो ऐसा लग रहा है कि साओधी रैविया जिस तरीके से विजन 2030 के और बढ़ रहा है वो ऐसे बदलाव कर देगा उसने अपने स्लेवर्स में रामायन महावारत जैसी चीज़े एड़ की उस पर यहां के लोगों का ऐसा रियक्शन आये था उन्हों मुस्लिम आवादी की बात कर रहा हूं मैं तो यह आवादी दुनिया के सारे मुस्लिमान देशों से भी जादा है अब समझ सकते हो यह कनवर्टेड लोग जो ओरिजनल हैं उनसे जादा मुस्लिम बनने की कोसिस करते हैं और ऐसा कुछ रियक्शन करते ही हैं यह दिखाते हैं कि हम बहुत बड़े मुस्लिम हैं तो उस चक्कर में यह लोग कुछ जादा ही कट्टर बन चुके हैं हाला कि साओधी अरेबिया में तक कट्टर अभी तो नहीं बहुत ज़ादा ऐसे कुछ बदलाओ कर सकता है तो अभी इस न्यूस का तो पाकिस्तानी मीडिया में कुछ खास रिक्शन नहीं आया है आरजु काजमी है जो कि वैसे भी लिबरल है और इस तरीके की बाते करती है और लगता है कि इनकी जान को कुछ खत्रा नहों जाए पाकि पाकिस्तान जैसे देश में बैठकर वो इस तरीके की बात है कर रही है तो दोस्तों यह वीडियो यहां पर होता है ख़त्म आपको यह वीडियो कैसे लगा प्लीज कॉमेंट बॉक्स में लिए चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें